हेलो एवरीवन, वेलकूम अगेन टू लंग्रिदेतीमन, आज हम करने वाले हैं, क्लास 10 में चैप्टर नमबर 6 का राजिस्थान के प्रमुक दुर्ग, ठीके, तो most important है, तो आप लोगों को करना बहुत जरूरी है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इससे पहले यदि अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करिए, वीडियो के एंट में इसे लाइक भी करिए, ठीक है, और बैल बटन पर प्रेस भी करिए, ताकि आपको आने वाला वीडियो का नोटिपिकेशन मिल सके, कुश्चन वन है, राजिस्थान के छ्षै प्रमुक दुर्ग कौन से हैं, जिन है युनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेस साइट की सुची में शामिल किया गया है, तो यहां उन छै दुर्गों के नाम लखे हैं, देखिए आमेर का महल, गागरोन का किला, कुंबल गड का किला, चितोडगड का किला तो इंच है कि नाम जो है वो आप याद रखिएगा ऐसे दुर्ग जो जल से गिरे हों वो क्या कहलाते हैं तो जल से गिरे हों तो यानि जल दुर्ग ठीक है जल दुर्ग कहलाते हैं लेकिन इसका अन्य नाम भी है ओदुक दुर्ग याद रखना है ऐसा कौन सा दुर्ग है जो जल से घिरा है तो आपको आंसर क्या करना है गागरोन दुर्ग ऐसे दुर्ग जो किसी उचे परवत पर इस्तित होते हैं वो क्या कहलाते हैं तो बहुत उचे परवत पर जो इस्तित होते हैं वो गिरी दुर्ग कहलाते हैं कुश्यन नंबर 4 देखिए ऐसे दुर्ग जो मरू भूमी में बने हो ऐसे दुर्ग क्या कहलाएंगे तो ये कहलाएंगे दहनवन दुर्ग ठीक है मरू भूमी में जो बने होते हैं ऐसे दुर्ग क्या कहलाते हैं दहनवन दुर्ग कहलाते हैं जैसे जैसलमेर का दुर्ग तो बहुत अच्छा उधारन है तो उधारन के साथ ही आप लोग याद रखिएगा जैसल मेर दुर्ग जो है वह है मर भूमी में बना हुआ है इसलिए इसे दानवन दुर्ग की कैटेगरी में रखा गया है कुशिन नमबर फाइव देखिए वे दुर्ग क्या कहे जाएंगे जो सगन बीहड वन में बने हो वे दुर्ग क्या कहे जाएंगे तो यहां पर देखिए ऐसे दुर्ग वन दुर्ग कहलाते हैं और एक्जामपल में है शिवाना दुर्ग ठीक है जो शिवाना दुर्ग शिव चारोोर खाई हैं काटे वा पत्थर इनसे होकर इस दुर्ग में पहुंचा जा सकता है तो ऐसे दुर्ग कहलाएंगे एरन दुर्ग जिसमें चितोरड़ का दुर्ग जालोर का दुर्ग जो है वह प्रमुक है क्योंकि इनके 4 और क्या है.. खाई भी है, कांटे और पत्थर भी है, ठीके, जिसके चारो ओर केवल क्या हो, खाई हो, जिसके चारो ओर खाई हो, तो ऐसे दुर्ग क्या कहलाते हैं, जिसके चारो तरफ खाई हो, ऐसे दुर्ग पारिक दुर्ग कहलाते हैं, दीके, एक है पारिद और एक है पारिक, तो पा उन्हानेर का जुनागड का किला है तो यह सभी खाई है इनके चारो तरफ तो ऐसे दुर्ग पारिक दुर्ग में आते हैं Next है जिन दुर्गों के चारो और बड़ी बड़ी दीवारों का परकोटा हो सुरुक्षा की जो चार दिवारी होती है जिन दुर्गों के चारो और हो ऐसे दुर्ग क्या कहलाते हैं तो जो दिवारों के परकोटे से गिरे होते हैं तो ऐसे दुर्ग कहलाते हैं पारिद दुर्ग ठीक है अभी हमने देखा पारिख दुर्ग वह है जो चारो और से खाई स जो किससे घिरा हो जिसके चारों तरफ खाई भी हो और जिसके चारो और कांटे भी हूँ पत्थर भी हूँ तो ऐसा दुर्ग कौन सा है ऐसा है चितोडगड का दुर्ग ठीक है तो ये तीनों प्रकारों में आएगा इसे गिरी दुर्ग भी कहेंगे पारिक दुर्ग भी कहेंगे और एरण दुर्ग भी कहेंगे तो चलिए एक बार दुबारा से रिवाइज कर लेते हैं कि हमने कौन-कौन से दुर्गों के बारे में पड़ा है सबसे पहले हमने उन छे दुर्गों के बारे में देखा आमेर का महल गागरोन का किला कुंबल गड़ का किला जैसल मेर का रड़ थंबोर का और चित्तोड गड़ का किला जिस उसके बाद हमने देखा कि ऊंचे परवत पर इससे गिरी दूर्ग कहलाते हैं और ऐसे जो मरो भूमी में बने हो वो धानवन दूर्ग कहलाएंगे जो सगण बीहड वन में बने हो वो वन दूर्ग कहलाएंगे और जो 4 तरफ से खाई, काटे और पत्थर से गिरे हों, ये एरंड दुर्ग कहलाएंगे, और लास्ट में हमने देखा, कि जो केवल खाई से, जिसके चारो तरफ खाई हो, तो ऐसे दुर्ग कहलाएंगे, पारिक दुर्ग, जिसमें एक्जामपल था, भरतपुर का दुर्ग और बिकानेर का ज चित्रांग ने, ठीक है, कहीं पर चित्रांगद भी मिलता है, तो वीर विनोद की अनसार, मोर्य राजा चित्रांग ने चित्तोडगर के दुर्ग का निर्मान करवाया, चित्तोडगर दुर्ग पर अधिकार करकी, अलाउदीन खिलजी ने इसका नाम बदल कर क्या रखा थ तो इसका नाम बदल कर रखा था खिज्राबाद, ठीक है, खिज्रबाद नहीं, खिज्राबाद जो है नाम रखा था अलाउदीन खिलजी ने, ठीक है, किसको पराजित करके, किसको पराजित किया था, यह आप कमेंट बॉक्स में बताईएगा, कि अलाउदीन खिलजी ने क किसे पराजित किया था जब चितोडगर दुर्ग कर अधिकार किया था। चितोडगर दुर्ग किस पठार पर इस्थित है। तो यह दुर्ग जो है वह मेसा के पठार पर इस्थित है। Next है 13 question, सभी किलों का सिर्मोर किस किले को समझा जाता है। तो सभी किलों का सिर्मोर समझा जाता है चितोडगर के किले को ही सभी किलों का सिर्मोर समझा जाता है। Next question 14, चितोडगर के किले में कितने साके हुए जो प्रशिद माने जाते हैं। तो यहाँ पर हम उन तीन साकों के बारे में देखेंगे जो कि चितोरगड की किले में हुए थे. सबसे पहला 1303 में हुआ था अलाउदीन खिलजी के समय में, 1534 में गुजरात के बहादुर शाह के समय हुआ था और 1567 में अकवर ने जब आकरमन किया था तो उस समय यहाँ पर शाह का हुआ था. कौन सा दुर्ग मेवाड के राजपरिवार का आश्रे स्थल रहा है? ठीक है? तो मेवाड के राजपरिवार का आश्रे स्थल और इसी तरीके से मारवाड के राजपरिवार का आश्रे स्थल यह दोनों ही कुश्चन important है. तो वो दुर्ग है जो मेवाड के राजपरिवार क ये कहां पर है राजसम्मद में है कुम्बलगड़ दुर्ग का प्रमुक्ख शिलपी कौन था उस निर्मांद राना कुमबा ने करवाया था तो इस दुर्ग का शिलपी था मंडन ठीक है बहुत बार ये कुशन पूछा गया है आपका second grade में, first grade में कुम्बलगड़ दुर्ग का प्रमुक सिल्पी कौन था? मंडन. कुम्बलगड़ दुर्ग की दीवार कितने किलोमीटर लंबी है? कुम्बलगड़ दुर्ग की जो दीवार है वह कितनी लंबी है? तो यह कितनी लंबी है? यह 36 किलोमीटर लंबी है. ठीक है? कुम्बलगड़ दुर्ग की जो दीवार है, वहें कितनी लंबी है? 36 किलोमीटर लंबी है. चलिए, कुश्चन 18 है, करनल टॉड ने कुम्बलगड की तुलना किस से की है? तो उन्हों ने इसकी तुलना जो है, एट्रिस्कन वास्तु से की है, ठीके? तो एट्रिस्कन वास्तु में क्या था? ये लोग आप बताईएगा इसका आंसर, क्योंकि चैप्टर हम इसी लिए पढ़ते हैं, ताकि हमें इन सब चीजों के बारे में पता हो, ठीके? तो यहां मैं बिल्कुल नहीं बताऊंगी आपको, कि कर्णल तॉड ने कुम्बलगड की तुलना एट्रिस्कन वास्तु से की थी. राणा उदे सिंग का राज्य अभिशेख और राणा प्रताप का जन्म किस दुर्ग में हुआ? ठीक है? Most important है, पूचा जा सकता है अलग-अलग कि राणा उदे सिंग का राज्य अभिशेख जो है, वह किस दुर्ग में हुआ था? या राणा महराणा प्रताप का जन्म जो है, वह किस दुर्ग में हुआ था? तो कुम्बलगड दुर्ग में हुआ था. और यह कुम्बलगड दुर्ग जो है, वह कहा है? तो हमने अभी देखा था, कुम्बलगड दुर्ग जो है, राज सम्मज जिले में है. कुम्बलगड के उपरी छोर पर किसका निवास है जिसे कटारगड कहते है तो राना कुम्बा का निवास स्थल है जिसे कटारगड कहा जाता है ठीक है पूछा जा सकता है कि कुम्बलगड के उपरी छोर पर जो निवास है जिसे कटारगड कहते है वह किसका निवास है तो रा एक लाइन है कि अबुल फजल जो है उन्होंने कुम्बल गड़ की जो उंचाई है इसके बारे में क्या लिखा कि यह इतनी बुलंदी पर बना हुआ है कि नीचे से उपर की और देखने पर सिर से पगड़ी घर जाती है ऐसा दिखाई प्रतीत होता है ठीक है तो चलिए आज ह तो हम रड थंब और दोट की बात करेंगे मिलते हैं ठैंक यू